Welcome to our channel Ayurvedacharya. हम astang hridaye के चैप्टर एट matrasitiya Adhayay के बारे में पढ़ रहे थे। हमने पार्ट वन और पार्ट टू पढ़ लिया, अब हम पार्ट थ्री के बारे में पढ़ते हैं। तो फर्स्ट श्लोक है thirty five, recommendation of ideal regimen for the consumption of food. इसका आपका क्वेश्चन आएगा तो ऐसे पूछेगा कि शास्त्रीय भोजन विधि बताइए या शास्त्रीय भोजन विधि लिखिए। तो बहुत सिंपल आंसर आप लिख सकते थे, लिख सकते हैं इसका। काले सात्म शुचि हितम स्निग्धम उष्णम लघु तन्मना। काले मतलब सही समय पे आपको भोजन करना है। तो मतलब शास्त्रीय भोजन विधि का मतलब क्या है कि आपको भोजन खाने का तरीका क्या है कि आपको, अ, किस तरीके से आपको भोजन लेना है। रिकमेंडेड और ideal regimen for the consumption of food, शास्त्रीय विधि से, इसका हिंदी में आप बोलते हैं शास्त्रीय विधि से शास्त्रीय भोजन विधि। मतलब ये पूरा कंप्लीट पाँच नंबर में क्वेश्चन आ जाता है कि शास्त्रीय भोज-, भोजन विधि लिखिए, तो उसमें मतलब कुछ नहीं है, ये कुछ बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। मतलब आप रेगुलर क्या कैसे खाना खाते हो, जो अ-, सही तरीके से खाना खाने का जो प्रॉपर, अम, ढंग है उसको हम शास्त्रीय विधि से खाना खाना बोलते हैं, ठीक है। तो वो क्या क्या है आपको पता है सब, आप सिर्फ रिवाइज करिए मेरे साथ, ठीक है। मैं आपको मतलब बता देती हूँ। काले मतलब स-, स-, जो काल है, जिस काल पे आप रेगुलर खाना खाते हो उस काल पे आप भोजन करें समय पर, सही समय पर। साथ में आप ऋतुचर्या दिनचर्या के अकॉर्डिंग जो साथ में है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए प्रकृति के लिए साथ में वैसा भोजन करें। सूची पवित्र भोजन करें, कोई गंदगी उसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाहर का खाना ना खाएं। हितकर, आपके शरीर के लिए हितकर हो, पथ्य हो आपके स्वास्थ्य के लिए। जो आपको कोई बीमारी है तो उसके लिए जो, अ, बताया गया है, अ, चिकित्सक द्वारा, वो उस प्रकार का भोजन, हितकर भोजन करें। स्निग्ध उष्ण, थोड़ा स्निग्धता होनी चाहिए उसमें, तेल घृत युक्त होना चाहिए, तेल घी, घी युक्त होना, थोड़ा उष्ण होना चाहिए। गरम गरम खाना खाते हैं तो अच्छा पचता है ना, तो वैसे लघु, बहुत अधिक हैवी फूड नहीं आपको लेना, तन मन और अपने अच्छे मन से, शांत मन से खाना खाना है। षड रसा मधु प्राय, मतलब छह रसों से युक्त भोजन करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको छह रसों से युक्त भोजन करना रहता है, ठीक है। छह रसों में भी मधुर प्रायम मतलब मधुर रस अधिक मात्रा में होना चाहिए, मधुर का, उम, सेवन ज़्यादा अधिक मात्रा में करना है, प्रायम मतलब बार बार, क्योंकि मधुर हमारे लिए, आप बोल सकते हैं मधुर रस मतलब कार्बोहाइड्रेट जैसा, जो जिसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा हो तो उससे हमें एनर्जी ज़्यादा मिलती है कार्बोहाइड्रेट से, इसलिए हमें मधुर रस का सेवन करना है। ना अति द्रुत विलंबितम, ना तो बहुत जल्दी जल्दी खाएं और ना बहुत धीरे धीरे खाएं, ठीक है। स्नात, स्नान, स्नात मतलब स्नान करने के उपरांत भोजन करें। क्षुधार्त, भूख लगने के बाद भोजन करें, जब भूख लग रही हो तब भोजन करें। विरक्त स्थिति हो, अपने मन को, अ, चिंताओं से और एकांत बैठ के भोजन करें। ऐसा नहीं कि आप भीड़ भाड़ में हैं, मतलब दस लोग दस बातें कर रही हैं, नेगेटिव वातावरण नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, कामनेस होनी चाहिए, कोई चिंता ना हो आपके मन में। एक ये भी बोल सकते हैं विरक्त से। धोत पाद कर आननम, धोत पाद मतलब हाथ, पैरों, पाद मतलब पैर, कर हाथ और मुख को धो के भोजन करें। तृप्तित्वम पितृणाम देवताम अतिथीनाम बालकम गुरुनाम। पितरों को, देवताओं को, अतिथियों को, बालक को और गुरु को, इनको पहले भोजन करा के भोजन करें। प्रत्यक्त वेचनम तिर ओक्षे अपि प्रतिपन्न परिग्रहाणम समीक्षा सत्म आत्मा नम, मतलब आ, अपने पशु पक्षियों को भोजन करके और आप ये सोच समझ के भोजन करें कि हाँ मैं मैं भोजन कर रहा हूँ तो मेरे परिवार के सभी सदस्य भोजन कर पाएँ कि नहीं, इतना भोजन इतना भोजन घर में है कि नहीं। ऐसा नहीं कि आपके पास दो दिन के लिए भोजन है और एक या इसी आज का ही भोजन है या आज का भी भोजन पूरा नहीं हो पाएगा तभी भी आप भर भर के पेट भर भर के खा रहे हो। अपनी क्षमता के अनुसार आपके आर्थिक और जो भी क्षमता है उसके अकॉर्डिंग भोजन करें। ऐसा नहीं कि आपके पास जो चीज़ें अवेलेबल नहीं है, जो आसपास अवेलेबल नहीं हो रही हैं, वो चीज़ें, वो भी चीज़ें आप अधिक मात्रा में सेवन करें, उससे क्या है आपको फ्यूचर में दिक्कत होगी, तो वो सोच के भोजन करें। इसका मतलब यहाँ पे ऐसा बताया गया है। समीक्षा, समीक्षा सत्म आत्मा, अपनी अपने स्वास्थ्य के, अपने शरीर के बारे में सोच विचार करके भोजन करें। भोजन निंदा निंद्र अन्नम, कभी भी भोजन करते समय भोजन की निंदा ना करें कि इसमें नमक कम है, इसमें शक्कर ज़्यादा है, इसमें ये है, इसमें वो है, गर्म है, ये सब निंदा ना करें। स्व जो मिल रहा है उससे अपना भाग्य मान के, अपना सुख मान के अच्छे से स्वस्थ शांत मन से भोजन करें, खुशी खुशी से। ब्रुभम द्रव्यानाम, और मौन होकर भोजन करें, बहुत ज़्यादा अधिक बोले ना या चिंता ना करें किसी विषय पर, क्रोध ना करें, ठीक है। जो ना मानसिक का क्रोध, शोक, दुख, ये सब नहीं होना चाहिए, शांत मन होना चाहिए। इसलिए अगर मौन रहेंगे तो आपका मन शांत रहेगा और भोजन में अधिक मन से आप खा पाएंगे। इष्ट मित्रम, अपने जो इष्ट मित्र हैं, जो अपने प्रिय लोग हैं, उनके साथ भोजन करें। सरसम अश्नि, अच्छी जगह पे बैठ के, अच्छा साफ जगह पे, आपके जो परोस रहा है वो भी साफ हाथों से परोस रहा हो, और जो जिस थाली में आप खाना खा रहे हो, जिस बर्तन में, वो भी अच्छा हो, स्वस्थ हो, ऐसे चीज़ों को देख के आप भोजन करें। तो यही बस शास्त्रीय भोजन विधि बताई गई है। अब आगे है, यही सब लिखा हुआ है यहाँ पे, मैंने आपको जो बताया। Other food to be discarded, अब किस प्रकार के भोजन को नहीं करना, किस विधि से भोजन को नहीं करना, तो वो भी बताया गया है कि भोजनम तृण केश आदि दुष्ट मुष्ट उष्णी कथम पुनः, मतलब ऐसा भोजन जिसमें तृण, कंकड़ पत्थर हों, केश हों, बाल गिर गए हों, वैसा उस भोजन को नहीं करना है आपको। आ, मतलब जहाँ पे कि कुछ कीट पतंगा, जैसे कि नॉर्मली मक्खी गिर जाती है, मच्छर गिर जाता है, तो उस भोजन को भी आपको नहीं करना क्योंकि वो भी दुष्ट हो जाता है। और बहुत एक बार गर्म करके आप ठंडा कर लिया, फिर उसको फिर से गर्म करना, मतलब पुनः गर्म करके नहीं खाना। जो पहली बार में भोजन का मना है तो उसी समय उसको भोजन को खा लेना चाहिए एक घंटे डेढ़ घंटे के अंदर।
शाक वरा अन्नम पुष्टियम, मतलब ऐसा सा, ऐसी साग सब्जियों का भोजन ना बनाएं जो निर्वीर्य हों, सड़ी गली हों, ठीक है, ऐसे भोजन सब्जियों का भोजन ना बनाएं। अति उष्ण, बहुत अधिक गर्म भोजन भी ना करें। उष्ण, अति उष्ण और लवण, मतलब यहाँ पे बहुत अधिक उष्ण और बहुत अधिक लवण युक्त भोजन का भी यहाँ पे निषेध बताया गया कि उसका भी आपको त्याग करना है, वो भी आपको बहुत ज़्यादा नमक है उसको भी आपको नहीं खाना है। अब यहाँ मैंने ऊपर बताया था कि आपको निंदा नहीं करनी कि ज़्यादा नमक है कम नमक है ऐसा करके, यहाँ बोला है कि बहुत ज़्यादा नमक, मतलब इतना नमक कि आपको वो अहित कर हो, तो ऐसे भोजन, ऐसे भोजन को सेवन ना करें। ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत नमक कम है, थोड़ा बहुत दिक्कत है तो, तो अभी भी सुना रहे वारे तू तो रोज़ ही मिर्च ज़्यादा डाल देती है, तो तो रोज़ ही तीखा बनाती है, रोज़ ही ये करती है, तो वैसे आप भोजन करते समय ना करें, ठीक है। Food not be not be taken on regular basis. अब यहाँ पे बताया गया कि रेगुलर बेसिस पे फूड कौन कौन से जो आहार अन्न है वो रेगुलर बेसिस पे आपको नहीं खाने। यहाँ पे मतलब देखिए, अब जब सेकेंड ईयर में आप चरक पढ़ोगे तो वहाँ पे एक चैप्टर आएगा वर्ग वाला, और यहाँ पे भी astang hridaye में फिफ्थ सिक्स चैप्टर दिया हुआ है। तो बहुत अन्न, अन्न को और द्रव्यों को कई वर्गों में बांटा गया है, धान्य वर्ग, शाक वर्ग, मधु वर्ग, क्षीर वर्ग, मतलब दधि वर्ग। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यहाँ पे ये है कि हर, हर वर्ग में सबसे उत्तम द्रव्य भी होता है और सबसे निकृष्ट द्रव्य भी होता है। जो सबसे उत्तम द्रव्य होता है उसको आप रेगुलर बेसिस पे खा सकते हो, जो कि लिखा हुआ है next recommended food to be taken daily. और एक निकृष्ट द्रव्य होता है सब उस द्रव्य, उस वर्ग का सबसे जो निकृष्ट द्रव्य है, अगर जो आप नॉर्मली आपको हो तो आप उसको ना खाएं अगर आपके पास ऑप्शन हो, लेकिन आपके पास ऑप्शन नहीं है उतना आपको आर्थिक या सामाजिक रूप से या उस देश में बस वो ही मिल रहा है तो आप खाएं, लेकिन उसको रेगुलर बेसिस पे ना खाएं, ठीक है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपके दोषों को प्रकोपित करता है, किसी ना किसी चीज़ से आपको हार्मफुल होता है। ऐसा नहीं कि बहुत हार्मफुल है, लेकिन विष नहीं है वो, लेकिन ऐसा है कि ना दोषों को थोड़ा बहुत बढ़ा रहा है। वही चीज़ जैसे फास्ट फूड जंक फूड खाते हो, खाने लायक तो है लेकिन कहीं ना कहीं वो आपको दूषित तो करें शरीर को, इसलिए तो वो बताए गए हैं। तो वो क्या है, किलाट दधि कुचिका छाल, मतलब किलाट दधि कुचिका, ये आप जब चैप्टर astang hridaye में फाइव और सिक्स चैप्टर में पढ़ाऊँगी तो वहाँ पे आपको अच्छे से बता दूँगी कि ये क्या किलाट दधि कुष्ठिका थोड़ा थोड़ा अंदर उनमें होता है, ये दधि से ही बना होता है तक्र किलाट कुष्ठिका, तो ये आपको वहाँ बताया जाएगा। तो ये आपको नहीं खाना है रेगुलर बेसिस पर, दधी भी आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना है। अब जिन आपको कोई बोलता है कि हमको, हम तो रेगुलर बेसिस पे दही खाते हैं, हमको तो कुछ नहीं होता, अरे आपको साथ में हो चुका है, कई लोगों को दही साथ में हो चुका है। ऐसे तो दही का ग्रीष्म ऋतु में निषेध भी बताया गया है क्योंकि दही को उष्ण माना जा गया है, लेकिन आप तो बोलते नहीं नहीं दही तो हम तो गर्मियों में खाते हैं, वो तो उष्ण होता नहीं है, तो वो साथ में हो चुका है, ठीक है, वो आपको इतने समय से आप खा रहे हैं, इतने समय से उस, इस व्यवहार में आ गए, इसलिए वो साथ में हो चुका है। लेकिन नॉर्मली जो आयुर्वेदिक की जो विधियाँ जो हज़ार साल पहले बोला गया था उसके अकॉर्डिंग वो निषेध था या कम खाना था।
क्षार, क्षार एल्कलाइन जो चीज़ें होती हैं, क्षारीय चीज़ें हैं, जैसे आप जब सेकेंड ईयर पढ़ोगे तो उसमें क्षार वर्ग पढ़ोगे तो वहाँ आपको क्लियर हो जाएगा ये। शुक्त, फ्रेगनेटेड क्रूल, आम मूलिका, कच्ची मूली नहीं खानी या अनकुक्ड मूली नहीं खानी। क्रश सुक वरा, क्रश, क्रश मतलब आप अगर नॉन वेजिटेरियन तो ऐसे मीट को ना खाएँ जो मतलब ऐसे जानवर से मीट ना लें जो बहुत कमज़ोर हो या बीमार हो, ठीक है, उसका बोला गया क्रश, उसका प्राण पशुओं का मीट ना खाएँ। शुष्क मांस, बहुत ड्राई मांस भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। वरा, वरा मतलब सुअर का मांस नहीं होना चाहिए। अभी मतलब भेड़ का मांस आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना, गाय का मांस और मत्स्य मछली का मांस, महिषा मतलब भैंस का मांस, इनका वरा, अवी, गौ, मत्स्य, महिषा, इनका मांस रेगुलर बेसिस पे आपको नहीं खाना। मांसा, यहाँ पे मांस मैंने आपको पहले ही बताया था, मांस मतलब मीट और मासा मतलब उड़द, उड़द की दाल का बताया गया कि मासा ये जो है ना, ये मासा। फेरुलस मूंगा, तो उसको आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना। निष्पाप, उसको निष्पाप शायद क्या बोलते हैं उनको, परमल बोलते नहीं आप, सेब परमल वाला, परमल जो होता है खील, शायद उसको निष्पाप बोला जाता है। सलूक, सलूका, लोटस ट्यूब, विष, विष बर्ड कई बार जगह पे आया होगा, विषा, विषा मतलब लोटस स्टॉक्स। पिष्टी, साली धान्य पाउडर, साली धान की पाउडर बना हुआ उसको। विरुद्ध, विरुद्ध का, विरुद्ध का मतलब जर्मिनेट अंकुरित जो अनाज होते हैं उन्हें विरुद्ध का रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना। शुक्र शाक, ड्राइड वेजिटेबल को आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना। यवक, यवक मतलब जाई को बोलते हैं शायद यवक, तो उसको आपको रेगुलर बेसिस पे नहीं खाना। और यहाँ पे फानित, फानित राब जो बोला जाता है ना, ये फानित राब क्या होता है, जब आप गन्ने के रस से शक्कर बनाते हैं ना, उसके बीच में ये कई छः सात छः स्टेजेस होती हैं, उसमें फानित राब, कई चीज़ें बन, मिश्री ये सब बनती हैं, तो वो जो फानित होता है ना उसको आपको रेगुलर बेसिस पर नहीं खाना या अधिक मात्रा में नहीं खाना। अब recommended food to be taken daily basis, अब जो सेवनीय आहार है वो कौन कौन से हैं, तो सेवनीय आहार है तो मैंने जो बताया था हर वर्ग में जो सबसे उत्कृष्ट या उत्तम जो अन्न होता है या चीज़ होती है उसको हम सेवनीय आहार उसमें यहाँ पे दिया गया है। तो धानों में साली धान सबसे अच्छा है, उसको आपको खाना है। धा, अनाज में गेहूँ, मतलब गोधूम बजाय बताया गया, गोधूम मतलब गेहूँ। यवा मतलब जौ, जौ आपको खानी है। सस्तिका मतलब साठी चावल जो होते हैं वो आपको खाने हैं। Rice yield in sixty days, साठ दिन में जो बनते हैं वो राइस। जांगल मांस, ऐसे जांगल मांस के प्राणियों का मांस ज़्यादा खाना है, क्योंकि जांगल मांस के प्राणी क्या रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, वो दौड़ते भागते रहते हैं शिकार के लिए, उनका क्या है उनमें त्रिदोष साथ में होते हैं जांगल प्राणियों में, तो उनका उनमें बीमारियां भी कम होती हैं, तो वो मांस अच्छा है। Meat of animal dwelling in desert like land, ठीक है।
जीवंती, जीवंती जो साख होती है जीवंती, इसको जीवंती गण में भी रखा गया, आप आगे पढ़ोगे तो वो जीवंती गण में जो साख है वो सबसे अच्छी साख है जीवंती, तो उसको अभी आप, आप खाओगे तो आपके लिए बहुत अधिक लाभकारक होगा। बड़ा मूलिका, मुलायम जो मूलिका मूली होती है उसका आप खाएं तो। पथ्या, अब पथ्या, पथ्या और हरित की ये पर्याय हैं, ये हरित के विविध की आम्ल की ये त्रिफला होती है उसमें बताया गया है। यहाँ पे एक सतुआ भी, सॉरी सतुआ बोल रही हूँ, बथुआ <laughs> बथुआ भी एक साग आता है, उसको भी आप खा सकते हैं, वो भी आपके लिए लाभकर होता है, हितकर होता है। हरित की, हरित की आम्ल की आंवला और मधविका या दक्षा जो दाख होती है उसको दाक्षा, पटोल, परवल जो होता है वो, मूंग जो दालों में सबसे अधिक श्रेष्ठ कौन सी होती है, मूंग दाल। शकरा जो गन्ने के रस से शक्कर बनाए थे उसके बीच में सबसे उत्तम क्या है, शक्करा, शुगर। घृत, घी उत्तम है। दिव्य ओदक, दिव्य ओदक का मतलब यहाँ पे गंगा जल से, गंगा अम्बु यहाँ पे लिखा भी हुआ है। अनकंटेनेटेड रेन वाटर मतलब जो साफ जो वर्षा का जल हो, दिव्य जल मतलब जो साफ जल, प्योर जल हो वो। क्षीर मतलब मिल्क, क्षौद्र मतलब क्षौद्र का मतलब पर्याय होता है हनी का, मधु का पर्याय होता है। दाढ़ी मतलब दधी, सॉरी दाढ़ी मतलब अनार, अनार। प्यूनिका गैंडोटम गैनाटम। सैनम लवण, और लवणों में सबसे श्रेष्ठ होता है सैनम लवण। पंच लवणों में सबसे श्रेष्ठ और अच्छा जो हितकर होता है वो सैनम लवण होता है, ठीक। अब recommended food during night hours, अब रात्रि में कौन से भोज्य द्रव्यों को आपका सेवन हितकर होगा, तो रात में क्या करते हैं, यहाँ पे लिखा है त्रिफला मधु सर्पिभ्याम निशी नेत्र बलायम। अब आपको अगर नेत्र की ज्योति या नेत्र, नेत्र में जो भी दोष है उनको कम करना है या आंखों की ज्योति बढ़ाना है तो उसके लिए सबसे अच्छा है कि आप जब रात में सोएं तब आप त्रिफला, उसके त्रिफला पाउडर के साथ या आपको नॉर्मली जहाँ मिल जाए तो त्रिफला पाउडर के साथ आप मध, उसको मधु या शर्पी मतलब मधु शहद या घृत के साथ उसको सेवन करें। तो ये क्या होता है आपकी नेत्रों का भी, नेत्रों का भी बल बढ़ाता है और क्या है त्रिफला एक विरेचक द्रव्य भी होता है तो आपका डाइजेशन भी वो अच्छे से रखता है, अच्छे से सुबह पेट साफ भी अच्छे से रहता है। स्वस्थ अनुवृत्ति कक्षम रोगो अक्षतम चल। One should consume the food substance regularly which will be useful to promote the positive health as well as a drug such as Siteri Chirata की, की किरात तिक्त यूजफुल टू क्योर डिसीज। किरात तिक्त भी एक औषधि द्रव्य है तो वो इसमें बताया गया है। रोगनाशक आप रेगुलर सेवन करोगे किसी भी अच्छे द्रव्य का तो वो आपको पॉजिटिव इफेक्ट देगा आपकी हेल्थ पे। अब recommended, recommended taste, taste of food substance to be taken at the start, middle and end of the meal.
तो आपको भोजन किस तरह से करना है, मतलब क्या क्या आप जब भोजन करें तो कौन से द्रव्य को पहले लें, कौन से रस वाले द्रव्य को पहले लें, कौन किसको अंत में खाएं, उसका सीक्वेंस इसमें बताया गया। The food substance which are having मधुर रसा, गुरु, स्निग्ध, मंद, स्थिर गुण सच एज विषा, विष, इक्षु, इक्षु मतलब गन्ने का गन्ना या गन्ने का रस, कदली, कदली मतलब केला, कौच, कौच भी एक फल होता है, कोकस नहीं, कोका मतलब यहाँ पर नारियल का मतलब है, आम, अमरा, मैंजीफेरा इंडिका आम, मोदक, लड्डू और कुछ भी मीठी द्रव्य। तो उनको आपको ये क्या है, ये ये जो मीठे द्रव्य केला, इक्षु, लोटस स्टॉक, नारियल, ये सब क्या है, गुरु, स्निग्ध, मंद और स्थिर गुण वाले पदार्थ हैं। तो उनको आपको should be consume in the beginning of meal. खाना खाने से पहले जो पहले आप जब खाना खाएं तो इन गुरु, स्निग्ध, मंद और स्थिर गुण वाले द्रव्य को खाएं। Where the food substance that are having exact opposite quality, और इनकी ही एग्जैक्ट अपोजिट क्वालिटी मतलब गुरु का लघु, स्निग्ध का रुक्ष, मंद का चल और स्थिर का मतलब वही मंद का मंद, स्थिर का चल वही होता है। तो ऐसे गुण, इनके विपरीत गुण वाले जो द्रव्य हैं उनको आपको एंड में खाना है। Should be taken in the end of the meal. कटु रस, लघु, रुक्ष, तीक्ष्ण, हाँ मंद का तीक्ष्ण होता है अपोजिट, और स्थिर का सर या चल गुण होता है। तो इनको आपको एंड में खाना है किसी भी भोजन की। तो पहले मधु द्रव्य रसयुक्त द्रव्य को खाना है और लास्ट में कटु रसयुक्त द्रव्य को खाना है, और बीच में खाना while those substance which are predominantly having अम्ल एंड लवण रस should be consume in the middle of the meal. बीच में लवण और अम्ल रस वाले द्रव्य को खाना है। ये सीक्वेंस आयुर्वेद में बताया गया, सही सभी संहिताओं में ऑलमोस्ट सेम सीक्वेंस ही बताया गया है। इससे क्या होता है कि पहले आपका भोजन के पहले आपका वात बड़ा होता है, तो जब आप जब स्निग्ध और गुरु भोजन लेते हैं तो वो वात कम होता है। बीच में आप अम्ल भोजन लेते हैं तो उससे क्या जठराग्नि और जो समान वायु उसमें बल मिलता है, ठीक है। नॉर्मली आप बोल भी सकते हो वात होता है ना, वात पित्त कफ होता है सीक्वेंस, उसको अपोजिट उल्टा कर दो, पहले कफ, फिर बीच में पित्त और फिर लास्ट में वात, ये द्रव्य ऐसा, ऐसा तो खाना है। तो stomach capacity and the allotment of food. आमाशय के मैंने इससे जब Matrasitiya Adhayay स्टार्ट किया था तो उसका फर्स्ट लेक्चर, जब फर्स्ट पार्ट जब मैंने बनाया था इस वीडियो, तो उसमें मैंने आपको बताया भी था स्टार्टिंग में ही कि चरक ने भी आमाशय को तीन भागों में बांटा है, लेकिन वाग्भट ने आमाशय को चार भागों में बांटा है। तो वो आमाशय के चार भाग क्या क्या हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने divided into stomach into four part.
One two three four, four part में उन्होंने स्टमक को डिवाइड कर दिया, ठीक है। उसमें से क्या किया, stomach with two part of the solid food, one part with the liquid and the remaining one part should be kept vacant for the movement of vata इटी, वात पित्त कफ। तो जो दो पार्ट है ना, उनको तो सॉलिड, सब सॉलिड जो दाल भात रोटी इनसे इनसे भर दिया, जो एक जो बचा इसको लिक्विड से भर दिया, ठीक है। और जो लास्ट जो है वो वात पित्त और कफ की क्रिया के लिए छोड़ दिया कि वो वात पित्त कफ इन पर काम कर लेगा, ठीक है। ऐसा इसमें है। अनुपान, अब अनुपान यहाँ पे ये बहुत इम्पोर्टेंट एक्चुअली टॉपिक है, आपको आगे भी सेकेंड ईयर में थर्ड ईयर में काम आएगा ज़रूर, पक्के पर काम आएगा, बार बार ये, ये टॉपिक आएंगे अनुपान, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको अच्छे से पढ़ना और ये आप मतलब जो यहाँ पे आप सीख रहे हो वही आपको दोबारा से पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं कुछ नए चीज़ इसमें सीखने को मिलेगा, वही दोबारा से वही टॉपिक्स पढ़ने, थोड़ा सा एक दो चीज़ें और बढ़ जाएंगी लेकिन सेम टू सेम यही सिमिलर रहेगा। अनुपान के बारे में वाग्भट ने बहुत अच्छे से दिया हुआ है, तो आप प्लीज़ अच्छे से इसको केयरफुली सुनिए। अब बहुत पाँच मार्क्स में भी आ सकता है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो अनुपान क्या होता है एक्चुअली, अनुपान क्या है कि आप खाना खाने के बीच में या बाद में जो द्रव्य पदार्थ लेते हैं ना उसको अनुपान बोलते हैं। तो अब इसमें आ, पूरा आप अच्छे से बताती हूँ। Anu mean afterward, anupan drink that has been taken after meal और food substance known as anupan, ठीक है। What is the best post prandial drink, मतलब अनुपान में जल सबसे अधिक अच्छा अनुपान है। अब यहाँ पे आइडियल अनुपान, यहाँ पे ना सारे अनुपान, हाँ जी लिखा हुआ है कि क्या किस कौन कौन से व्यक्ति को क्या क्या अनुपान लेना चाहिए। तो in the brief all post prandial drink anupan should have been properties opposite to those of the food taken. मतलब अनुपान का एक सिद्धांत है कि आप मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि किस आहार के लिए कौन सा अनुपान श्रेष्ठ है। तो इसका एक ट्रिक है कि आप जो आहार ले रहे हो उसके अपोजिट गुण वाला या अपोजिट विपरीत प्रकृति वाला अनुपान आपको लेना है, ठीक है। मतलब जो आप स्निग्ध अगर आप गुरु भोजन ले रहे हो तो आपको लघु अनुपान लेना है, अगर आप अगर आप उष्ण आहार ले रहे हो तो आपको शीत अनुपान लेना है, अगर आप शीत आहार ले रहे हो तो आपको उष्ण अनुपान लेना है, ठीक है। तो लेकिन सेकंड फर्स्ट प्रिंसिपल तो ये हो गया कि आप जो भोजन ले रहे हो उसके विपरीत अनुपान आपको लेना है, लेकिन सेकंड ये है कि वो उसको आपको कोई दिक्कत क्रिएट नहीं करना चाहिए, उससे आपको आहार विरोधी नहीं होना चाहिए, ठीक है, कि आप दोनों का मिश्रण कुछ अलग ही चीज़ बना दे, आहार विरोधी है तो वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये दो उसके उत्तम अनुपान के लक्षण हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है the but at the same time such drink should not be harmful to the tissues element to the body. Okay, अब किस किस व्यक्ति के लिए क्या क्या अनुपान श्रेष्ठ है तो वो यहाँ बताया गया है। आप अच्छे से ये ये शारंग टेबल अच्छे से याद रख लीजिएगा, ये इंग्लिश में है लेकिन आप हिंदी में याद रखें उसको, तो मैं बताती जाऊंगी इन्हें। फूड प्रिपेयर्ड विथ बार्ली, जौ, गेहूँ, दही, मद्य, पॉइजन और पॉइजनस ड्रग्स, हनी, उसके लिए बेस्ट अनुपान क्या है? ये क्या है? उष्ण द्रव्य, बार्ली, जौ, गेहूँ, दही, मद्य, कोई भी दर्द है या कोई विष, जो भी आपने विष का अनुपान, मतलब कभी कोई विशेष डिसीज़ हो रही है या आपने विष खा लिया या कोई द्रव्य का गलत संयोग लिया तो उससे विष बनेगा ना शरीर में, तो उसके लिए बताया गया यहाँ पे विष दिया है, पॉइजनस ड्रग्स एंड हनी। तो उसके उसके बाद में आपको क्या लेना है? उसके बाद में आपको अनुपान में शीतल जल लेना है, ठीक है। अब सेकंड क्या है? Corn flakes, flour and other food which I have hard to digest. अब ऐसे द्रव्य पी, पीठी जो बोलते हैं, पीठी, कॉर्न फ्लोर मतलब पीठी, इसे बने जो द्रव्य है ना, जो हाँ, जो उनको पचाने में अधिक समय लगता है, कचौड़ी पकौड़े ये सब, तो उनके लिए आपको अनुपान में गुनगुना जल लेना है, थोड़ा गर्म उष्ण जल लेना है, गुनगुना मतलब जिसको आप पी सकें, बहुत उष्ण नहीं होना चाहिए। वेजिटेबल मुक्ता और साग सब्जियों के बाद, मूंग उड़द आदि दालों के बाद, इन पदार्थों के बाद आपको अनुपान में लेना है मस्तू, ठीक है। मस्तू मतलब दही का जो पानी होता है ना, मस्तू या छाछ जो होती है उसको हम बोलते हैं। लीन पर्सन फॉर स्टाउंडेड मतलब क्रश, जो व्यक्ति जो बहुत क्रश हो गया, दुर्बल व्यक्ति है, उसके लिए अनुपान में सुधा लेनी चाहिए, लेकिन मात्रा अनुसार। और सुधा भी ऐसी नहीं होनी चाहिए, आजकल जो सुधा मतलब अल्कोहलिक सब्सटेंस मिलते हैं वो तो उनके गुण तो अलग ही हैं, लेकिन जो आयुर्वेद में बताए गए थे वो अलग गुण वाले द्रव्य थे। तो आप ये नहीं सोच सकते कि आप जो आज की जो ड्रग्स मिल, जो आज के अल्कोहलिक सब्सटेंस मिल रहे हैं, वो ड्रिंक्स मिल रही हैं, वो आयुर्वेद के अकॉर्डिंग सही होंगी, ऐसा नहीं है, ठीक है। ऑबीस टू बिकम लीन, अगर कोई बहुत स्थूल व्यक्ति है, ठीक है, उसको अगर अपना वज़न कम करना है तो उसको हनी और वाटर लेना है। लेकिन यहाँ पे वाटर आप पता नहीं, यहाँ सब लोग तो बोलते हैं, जो भी आप वेबसाइट वगैरह पे देखेंगे तो गुन गर्म पानी के साथ आ, मिला के उसको लें, क्या कहते हैं, शहद को, लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं होना चाहिए, थोड़ा गुनगुना हो या कम गर्म पानी हो उसके साथ ही हनी को मिलाएं, क्योंकि शहद को उष्ण गर्म करना निषेध बताया गया है आयुर्वेद में, इसलिए। और एलोपैथी तो हर चीज़ का उसको तो बोल देते हैं कि अभी तक इसका कोई क्लियर नहीं है, क्लियर नहीं है, लेकिन आयुर्वेद में हर चीज़ क्लियर पहले ही बता दी कि ये निषेध है और ये निषेध नहीं है, उन्होंने सब डिस्कस कर दिया है कि कुछ ना कुछ वर्क करता ही है। लेकिन क्या है, मॉडर्न में क्लियर, अगर क्लियर नहीं है कोई चीज़, साइंटिफिकली प्रूव नहीं है, तो वो लोग उसको मना नहीं करते, बोलते हैं कर लो, आपका पता नहीं, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, उनका कोई क्लियर नहीं होता। लेकिन आयुर्वेद में बताया गया है, तो अगर आप स्वस्थ व्यक्ति हो, नॉर्मल पर्सन हो, साथ में नहीं है आपको वो चीज़, तो आपको हितकर अहितकर होगी ही। तो आप अगर रूल फॉलो करोगे तो कभी बीमार नहीं होगे।
शोष, शोष मतलब एक शोष रोग होता था, छः शरीर एकदम कमज़ोर पड़ जाता है, जैसे कि टीबी में नहीं हो जाता, टीबी में इंसान एकदम कमज़ोर हो जाता है, कंजप्शन जो उसका उस, उस इंसान को क्या कर लेना है, उस अनुपान में मटन सूप मतलब मांस रस उसको लेना है। आफ्टर ईटिंग मीट अग्नि मानता, अगर आप जब कोई मांस खा रहा है, जो मीट खाया और कंज्यूम कर रहा है उसने, तो उसके बाद वो व्यक्ति को सुरापान करना है, मद्यपान करना है, क्योंकि क्यों मीट बहुत हैवी फूड होता है, अगर आप उसको खाओगे तो आपकी जो पाचन अग्नि है वो कम हो जाएगी या कमज़ोर हो जाएगी, मंद पड़ जाएगी, इसलिए आपको उसको बढ़ाने के लिए सुरा या मद्य का सेवन करना है, ठीक है। यहाँ पर वाइन लिखा है लेकिन यहाँ मद्य, मद्य, मद्य माना जाना चाहिए। पर्सन डेबिलेटेड बाय, यहाँ पे एक तो एक बात बता दूँ मैं आपसे, मेनली जो आयुर्वेद क्या है पूरा संस्कृत में था, उसका आप हिंदी तो कर सकते हो उस चीज़ की वर्ड्स की, क्योंकि हिंदी में काफ़ी संस्कृत के वर्ड संस्कृत के वर्ड ही रहते हैं, लेकिन जब आप उसकी इंग्लिश करते हो तो उसकी हिंदी हो जाती है, क्योंकि अब देखिए यहाँ वाइन लिखा है, ज़रूरी थोड़ी ना वाइन को आप मध्य से कर, कर सकते हो, क्योंकि थोड़े गुण उनमें डिफरेंस होते ही हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको ऐसे वाइन याद नहीं रखना, आपको मध्य याद रखना, जो टर्म आयुर्वेद में दी गई वो टर्म आपको याद रखनी है। Person debilitated by disease medicine long walk, मतलब कोई व्यक्ति किसी रोग से पीड़ित है बहुत समय से, या बहुत तीक्ष्ण औषध का सेवन कर रहा है, या शोधन करवाया, बहुत अधिक रास्ता चल के आ रहा है, बहुत अधिक बोल के आ रहा है, बहुत अधिक धूप से आ रहा है, बहुत काम करके आ रहा है, शरीर एकदम कमज़ोर हो गया है उसका, या छोटा बालक बच्चा है या बहुत वृद्ध है, तो उनको अनुपान में उनको, आ, उनको अनुपान में आप दूध दें, उनको अनुपान में मिल क्षीर दें, ठीक है। तो ये अनुपान की किस किस द्रव्यों के या किस किस व्यक्ति को क्या क्या अनुपान देना चाहिए, ये टेबल ये है। आपको दोबारा ये टेबल पक्के पे आएगी, सेकेंड ईयर में आएगी, थर्ड ईयर में आएगी, आपको हमेशा आएगी। तो मैं जो चीज़ बता रही हूँ आपको कि आगे आपको काम आने वाली है, उसको आप अच्छे से याद करें, क्योंकि अगर आप ये चीज़ आज याद कर लेंगे तो आपको दोबारा से याद नहीं करनी पड़ेगी, और आपको आधा सिलेबस तो आपका फर्स्ट ईयर का सेकेंड ईयर में थोड़ा थोड़ा करके आना ही है, और आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर होंगी। अगर आपके आज के फर्स्ट ईयर की कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि आप, आप चार साल जो बचे बचे हुए चार साल हैं अस्ना आयुर्वेद के वो अच्छे से कर पाओगे। फर्स्ट ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अच्छे से फर्स्ट ईयर कर लिया, अच्छे से फर्स्ट ईयर के आपको कॉन्सेप्ट याद हैं तो आप कर सकते हो सब। और उनमें ही फर्स्ट उन सब्जेक्ट में भी संहिता संहिता बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि संहिताओं से ही तो सारे सब्जेक्ट निकले हैं। सब जो भी सब्जेक्ट है वो संहिताओं से ही तो निकाले हैं। सब श्लोकों का आ, उनको बस कैरेक्टराइज कर दिया कि यार स्त्री स्त्री रोग के शरीर ये वो है, ये औषधि के बारे में है श्लोक, ये श्लोक शरीर क्रिया के बारे में, ये एनाटॉमी के बारे में, लेकिन निकले तो सब संहिताओं से ही आयुर्वेद का पोषण तो तो आप संहिताओं को और अच्छे से पढ़ें। इसीलिए मैं पता है अष्टांग ये क्यों बना रही हूँ, मुझे लगता है कि जब मुझे चाहिए था फर्स्ट ईयर में तब मुझे अवेलेबल नहीं हुए ऐसा कोई वीडियोज़ या यूट्यूब पे वीडियोज़। और आप किसी भी कॉलेज में जाएं इंडिया के या कहीं के भी, ऐसा नहीं होता कि रेगुलर आपकी क्लासेस लग रही है, टीचर आपको बहुत एकदम पैशनेटली पढ़ा रहे हैं या सब एकदम अच्छे से पूरा समझा समझा के, ऐसा नहीं होता। वो कुछ समझाते हैं कुछ नहीं समझा पाते हैं, इतना टाइम नहीं होता, इतना सिलेबस रहता है ह्यूज, या परिस्थितियाँ नहीं बन पाती, या आपको आपको कोई प्रॉब्लम की वजह से आप कॉलेज अटेंड नहीं कर पाते, तो काफ़ी चीज़ें होती हैं उसकी वजह से आप नहीं समझ पाते। इसलिए कोई चाहिए कि आपको एक एक वर्ड्स करके समझाए कि यार ये वर्ड, जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना कोई नहीं बताता और आपको पता नहीं लगते हो, इसकी वजह से आप कितने कितने कॉन्सेप्ट गलत करके चले जाते हो, पता भी नहीं रहता। अभी भी जब मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप कई चीज़ें हैं जो मुझे भी नहीं पता, या मुझे आप जाके मतलब फिर से पढ़ रही हूँ तब मुझे समझ आ रही हैं। तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि आपको समझ आए, उसको पढ़ाऊँ। थोड़ा बड़ा लेक्चर हो जाते हैं लेकिन मुझे लगता है ये वर्थ है, वर्थ it है। तो आगे अनुपान गुण, अनुपान के गुण क्या हैं? Effect of post prandial drinks, अनुपान post prandial drinks give energy and satiation to the human being. मतलब अनुपान से क्या क्या उसके इफेक्ट होते हैं, क्या क्या उसके बेनिफिट हैं, तो वो क्या है, शरीर को ऊर्जा देता है, तृप्ति, मतलब जब खाना खाने के बाद आप पानी पीते हो या उष्ण पीते हो तो आपका पेट भरा भरा पेट होता है कि हाँ आप होगी तृप्ति, अब पेट भर गया ऐसा करके। और आप आप जो खाना खा, आपने खाना जो खाया वो भी आपका अच्छे से आपके नीचे तक चला जाता है, आपके आमाशय तक पहुंच जाता है, अंगों में अंगे अंग अंगों में ऐंठन नहीं होती, मतलब काफ़ी चीज़ें हैं जो इसमें बताया गया है। अनुपान हमको ऊर्जा देता है, तृप्ति देता है, प्राप्ति मतलब व्याप्ति पूरे शरीर में भोजन को जो आपको आम आहार रस है उसको पूरे शरीर में फैलाता है, दंड शरीर में दृढ़ता देता है अंगों में, अन्न संघात अंग अन्न अन्न को ढीला करता है, जब आपने खाना खाया उसको जल के कारण क्लेदन के कारण क्या है वो सॉफ्ट हो जाते हैं, गीले हो जाते हैं, जिससे क्या उस पर आसानी से पाचक क्रिया हो पाती है। एकदम हार्ड कोई सब्सटेंस चला गया तो क्या वो अच्छे से पचा पाएगा कि नहीं पचा पाएगा ना, तो इसीलिए कौन सा कौन कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब निषेध क्या क्या है, अनुपान के किन किन लोगों को अनुपान नहीं करना चाहिए या किन किन स्थिति में अनुपान नहीं करना चाहिए। Post prandial drink should not be taken by those suffering from disease of the head, सिर रोग से कोई पीड़ित हो, प्रतिश्याय से कोई पीड़ित हो, चेस्ट उराक्षत, चेस्ट इंजरी इन चेस्ट मतलब उराक्षत, उराक्षत से पीड़ित हो, रनिंग नोज मतलब पीनस या प्रतिश्याय से, कफ का मतलब यहाँ तक खांस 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 से था, ठीक है।
इंगेज इन सिंगिंग, स्पीकिंग, बहुत अधिक अधिक गा, गायन या भाषण दे रहा है उसमें, तो उन स्थितियों में अन्नपान का निषेध है। अब क्यों निषेध है ये तो मुझे भी अच्छे से नहीं पता और मैंने भी क्लियर नहीं कर पाई, लेकिन कुछ ना कुछ थ्योरीज ज़रूर होंगी। Those who are over hydrated, बहुत अधिक जिन्होंने पहले से ही पानी पी लिया या मतलब कहीं पे उनके शरीर में कहीं पे क्लेद या सड़न उत्पन्न हो रही है, किसी भाग में सड़न हो, तो उनको भी अन्नपान ज़्यादा नहीं करना है। Suffering from polyuria, eye and throat disorder and want should should avoid drinking liquid, ठीक है। लिखा हुआ प्रकीर्णता देह, देह में बहुत अधिक सड़न गलन हो रही है। मेद, यहाँ मेद, यहाँ पे पॉलीयूरिया का मतलब प्रमेह रोग से है, प्रमेह, प्रमेह मतलब डायबिटीज़ आप समझ सकते हो, तो ये पॉलीयूरिया नहीं, प्रमेह आप याद रखिए वहाँ पे। आँखों में, गले में कोई रोग है या कहीं पे आपका मतलब सर कहीं पे वर्ण हुआ है, वर्ण मतलब कहीं पे कोई चीरा लगा है या कोई आपको फोड़ा फुंसी हुई है, तो वहाँ पे आपको अनुपान का निषेध है। Soon after taking food and drink one should not give lecture. खाना खाने या पानी पीने के तुरंत बाद क्या इंसान को क्या क्या कार्य नहीं करना है। One should not give lecture, बहुत अधिक भाषण नहीं करना, बहुत अधिक बोलना नहीं है लेक्चर मतलब। Should not walk a long distance और ट्रैवल बाय व्हीकल, बहुत अधिक जहाँ दूरी तय नहीं करनी, ठीक है, बहुत अधिक चलना नहीं है, इसका मतलब ये है, बहुत अधिक परिश्रम नहीं करना। Should not sleep, खाना खा के डायरेक्ट आपको सोना नहीं है। Should not expose to sun and wind, और बहुत अधिक सूरज की रोशनी में नहीं चलना, मतलब आताप बोलते हैं ना, आताप और हवा, ऐसी चीज़ नहीं करनी। Recommend recommended of ideal time of consumption of food, भोजन लेने का जो प्रॉपर समय है और वो निर्देश क्या क्या बताए गए हैं, तो काफ़ी है। मतलब मैं नॉर्मली आपको श्लोक नहीं पढ़ती, नॉर्मली बता देती हूँ कि मलमूत्र के भली बात निकल निकल जाने पर, मतलब मैं एक आपको स्टार्टिंग से बोल रही थी कि यार पहले का आहार पच जाने के बाद दोबारा आहार लें आप, ठीक है, तो पच गया उसका हमें पता कैसे चलेगा कि हाँ आहार पच गया, तो वो भी इसमें बताया गया कि कैसे। After proper expulsion of nature urges, मतलब पहले का मल आपने मलमूत्र त्याग करके, मलमूत्र त्याग कर लिया, इसका मतलब पहले का जो आहार था वो अच्छे से पच, पच गया और वो निकल भी गया, ठीक है। हृदय वीण मूत्र हृदय सु सुविमले, मतलब जब आप मलमूत्र त्याग कर दोगे, टॉक्सिन्स आपके शरीर से निकल जाएंगे, तो आपका हृदय, आपका मन अल, अलग ही शुद्ध आ जाएगा, शरीर में हल्कापन लगेगा, विमल हो जाएगा, विमल मतलब शुद्ध हो जाएगा। दोषों स्वस्थ पथे, वात आदि दोष अपने अपने मार्गों में प्रवृत्त हो जाएंगे, मतलब सभी दोष अब सभी जो वात पित्त कफ है वो अपने अपने जगह पे फिर से लौट आएंगे। शुद्ध डकार आ जाएगी। विशुद्ध चा उद्गारे, मैंने आपको ना शुद्ध डकार जिसमें कोई स्मेल ना हो वो डकार आ जाए। शुद्ध रूप करने वात अनुसार ने, मतलब वात अपनी अनु अगर डकार उद्गार निकले तो उद्गार निकल जाए, अपान वायु से निकलना तो अपान वायु से अच्छे ढंग से प्रॉपरली निकल जाए।
तथा अग्नि रखते मतलब जो जठराग्नि हो फिर से प्रदीप्त हो जाए, ऐसा नहीं कि कमज़ोर हो जाए, प्रदीप्त रहे जठराग्नि, अपनी सही स्थिति में, सम्यक स्थिति में रहे। विशद कारणे इन अनुविरक्ते विशद कारणे देहे सुलघु मतलब इंद्रियाँ सभी अपनी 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 स्थिति में हो, निर्मल हो, अपने अपने कार्य कर सकें। कर करने मतलब इंद्रिया के जो का इंद्रियों को कार्य जो करण होते हैं, अधिकरण होते हैं, पंच इंद्रिया ज्ञान इंद्रिया होती हैं, वो अपने अपने कार्यों में सही से कर सकें। सुलग सुलघु मतलब शरीर में हल्कापन लगे, हल्कापन ऐसे नहीं कमजोरी नहीं, हल्कापन मतलब यार थोड़ा अच्छा लगता है, थोड़ा हल्का हल्का लग रहा है, मतलब आज गुड फीलिंग होती ना, तो वो, वो वाली फीलिंग। तो ये सब क्या है, विधि पूर्वक आहार करने करने के उचित समय, मतलब जब ये सब लक्षण दिख जाए उसके बाद आपको अच्छे से आहार करना है, उसके बाद आपको आहार करना है या विधिपूर्वक आहार लेना है। तो एक बार फिर से आपको बता देती हूँ, जैसे मल मूत्र अगर निकल गया हो, हृदय आपका शुद्ध हो गया हो, वात पित्त का अपने दो अपने मार्गों में प्रवृत्त हो गए हों, शुद्ध डकार आ गई हो, अपान वायु अपने मार्ग से निकल गई हो, जठराग्नि प्रदीप्त हो, मतलब अच्छी सम सामान्य स्थिति में हो, इंद्रियाँ निर्मल हो, अपने अपने कार्य करने में हो, मतलब ऐसा नहीं कि एक टेंशन में है, आप किसी चिंता में है। इंद्रियों का निर्मल होने का मतलब है कि आप किसी चिंता में ना हो, किसी शोक में ना हो, किसी दुख में ना हो। तो ऐसी स्थिति में आपको भोजन करना है। और भोजन किस प्रकार करना है, शास्त्रीय विधि पूर्वक भोजन करना है। तो ये चैप्टर अब कंप्लीट हो गया। तो मैं thank you for watching. अब नेक्स्ट वीडियो कोशिश करूँगी मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए बनाऊँ।